भारतीय खिलौना उद्योग में वित्त वर्ष 2014-2015 की तुलना में वित्त वर्ष 2022-2023 में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई। इस दौरान आयात में बावन प्रतिशत की गिरावट, निर्यात में दो सौ उनतालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी और घरेलू बाजार में उपलब्ध खिलौनों की समग्र गुणवत्ता का विकास हुआ है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग की ओर से IIM Lucknow द्वारा भारत में निर्मित खिलौनों की सफलता की कहानी विषय पर आयोजित एक Case Study में ये बातें सामने आई हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि सरकार के प्रयासों से भारतीय खिलौना उद्योग के लिए अधिक अनुकूल विनिर्माण इकोसिस्टम बनाने में मदद मिली है। 2014 से 2020 तक छह वर्षों की अवधि में सरकार के समर्पित प्रयासों से विनिर्माण इकाइयों की संख्या दोगुनी हो गई है। आयातित वस्तुओं पर निर्भरता 33 प्रतिशत से घटकर 12 प्रतिशत हो गई है और सकल बिक्री मूल्य में 10 प्रतिशत सीएजीआर की बढ़ोतरी हुई है। केंद्रीय विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने अपने संसदीय क्षेत्र के कोटला मुबारकपुर में स्वच्छ संकल्प लॉन्च किया। स्वच्छ भारत और संयुक्त भारतीय खिलौना उद्योग में वित्त वर्ष 2014-2015 की तुलना में वित्त वर्ष 2022-2023 में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई। इस दौरान आयात में बावन प्रतिशत की गिरावट, निर्यात में दो सौ उनतालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी और घरेलू बाजार में उपलब्ध खिलौनों की समग्र गुणवत्ता का विकास हुआ है। उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग की ओर से IIM Lucknow द्वारा भारत में निर्मित खिलौनों की सफलता की कहानी विषय पर आयोजित एक Case Study में ये बातें सामने आई हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि सरकार के प्रयासों से भारतीय खिलौना उद्योग के लिए अधिक अनुकूल विनिर्माण इकोसिस्टम बनाने में मदद मिली है। 2014 से 2020 तक छह वर्षों की अवधि में सरकार के समर्पित प्रयासों से विनिर्माण इकाइयों की संख्या दोगुनी हो गई है। आयातित वस्तुओं पर निर्भरता 33 प्रतिशत से घटकर 12 प्रतिशत हो गई है और सकल बिक्री मूल्य में 10 प्रतिशत सीएजीआर की बढ़ोतरी हुई है।